मूवी के स्टार्टिंग सीन में हम क्रिस और एडी को देखते हैं, जो कि मस्ती करने के लिए पहाड़ पे जा रहे थे, जहां पीछे से एली इन दोनों को आवाज लगाती है, लेकिन ये दोनों मनमौजी थे, जिस वजह से ये दोनों उछलते कूदते पहाड़ के टॉप पे पहुंच जाते हैं। लेकिन एली अभी भी पीछे से इन दोनों को आवाज दे रही थी, जिसे सुनने के बाद इन्हें फील होता है कि एली इन पे अपना रौब झाड़ती है, जिस वजह से ये दोनों कभी भी अपने मन की मर्जी नहीं कर पाते। जिसके बाद ये दोनों इमेजिन करते हैं कि अगर ये दोनों इंडिपेंडेंट हो जाए तो ये दोनों कितनी ज्यादा मौज मस्ती कर सकते हैं और इनकी लाइफ भी काफी ज्यादा हैप्पी और लग्जरी होगी। और यही सारे सुनहरे पलों को इमेजिन करके ये दोनों अपने झंडे को उस पहाड़ की चोटी पे गाड़ देते हैं, लेकिन वो पहाड़ कच्ची बर्फ का था, जिस वजह से वो पूरा पहाड़ वहाँ पे टूट जाता है और वहाँ पे एक बहुत बड़ा बर्फ का तूफान आ जाता है। लेकिन यहाँ पे क्रिस और एडी इस पे भी आइस स्केटिंग करने लगते हैं। वहीं हम मैनी और उसके बाकी साथियों को देखते हैं जो कि आराम से बैठ के छुट्टियां मना रहे थे, लेकिन तभी उन्हें एक बर्फ का बहुत बड़ा तूफान आता हुआ नजर आता है और देखते ही देखते वो बड़ा सा तूफान इनकी पूरी छुट्टियां खराब कर देता है, जिससे ये लोग बड़ी मुश्किलों से बचते हैं। तभी वहाँ पे क्रिस और एडी भी आ जाते हैं, जिन्हें डराते हुए डियागो इनसे कहता है कि शुक्र करो कि एली तुम्हारी बहन है, वरना मैं कब का तुम्हारा सलाद बना चुका होता। तब मैनी भी क्रिस और एडी से काफी ज्यादा नाराज हो जाता है और वो उन दोनों को डांटने लगता है। और ये सब कुछ देखने के बाद एली अपने भाइयों के सपोर्ट में आ जाती है, जिसे देखने के बाद मैनी इन दोनों से कहता है कि तुम दोनों बस एली पे डिपेंडेंट हो, इसके अलावा तुम दोनों दुनिया में कुछ भी नहीं कर सकते। और ये सारी बातें सुनने के बाद क्रिस और एडी को बहुत ज्यादा बुरा लगता है। उसके बाद शाम को मैनी एली के पास जाके क्रिस और एडी को डांटने की वजह से उसे सॉरी बोलता है। वहाँ एली मैनी को बताती है कि जिस टाइम पे उसकी फैमिली नहीं थी तो क्रिस और एडी की मॉम ने उसे पाला था, और जब से क्रिस और एडी की मॉम की डेथ हो गई तब से हम लोग एक फैमिली की तरह रहने लगे। उसके बाद ये सीन यहीं पे कट हो जाता है और अगले सीन में हम आधी रात को एडी और क्रिस को देखते हैं जो कि इंडिपेंडेंट रहने का डिसाइड करते हैं, लेकिन वो दोनों अपनी बहन को गुड बाय बोले बिना यहाँ से नहीं जाना चाहते थे, इसलिए वो दोनों अपनी बहन के पास जाके सोते हुए एली को गुड बाय बोल के वहाँ से चले जाते हैं। अगली सुबह जब एली सो के उठती है तो उसे अपने सामने बिल्कुल सन्नाटा नजर आता है और ये सब कुछ देखने के बाद उसे समझ आ जाता है कि उसके भाई उसे यहाँ से छोड़ के चले गए हैं, जिस वजह से वो काफी ज्यादा दुखी हो जाती है और वो इसकी जिम्मेवार मैनी को मानने लगती है। वहीं दूसरी तरफ हम क्रिस और एडी को बर्फ के ऊपर एक साथ खेलते हुए देखते हैं, जहां बर्फ टूटने की वजह से वो दोनों नीचे गिर जाते हैं और उसके पीछे डायनासोर्स भी पड़ जाते हैं। किसी तरीके से बचते बचाते वो लोग आगे आते हैं और आगे आने के बाद उन्हें पता चलता है कि ये तो वही वर्ल्ड है जहाँ पे डायनासोर्स रहा करते हैं। तब इनके पीछे एक बहुत बड़ी मकड़ी पड़ जाती है और ये दोनों अपनी जान बचा के वहाँ से किसी तरीके से भाग जाते हैं, लेकिन आगे जाने पे उन्हें बहुत अलग अलग तरह के डायनासोर्स देखने को मिलते हैं और गलती से ये दोनों भागते भागते एक डायनासोर्स के नाक पे चढ़ जाते हैं। तब तभी अचानक से वो डायनासोर अचानक से छींक मारता है, जिस वजह से ये दोनों बहुत ज्यादा दूर चले जाते हैं, जहाँ ये दोनों नीचे गिरने ही वाले थे, लेकिन तभी वहाँ पे बक पहुंच जाता है जो कि अपने साथ एक फ्लाइंग डायनासोर्स को लाया था और वो यहाँ पे आके इन दोनों की जान बचा लेता है। जिसके बाद बक इन्हें बताता है कि यहाँ पे ऑर्सन नाम का एक बड़ा सा डायनासोर्स है जो कि इस पूरे Lost World पे राज करना चाहता है और तो और उसके साथ बहुत सारे उसके मेंबर हैं, जिस वजह से तुम दोनों यहाँ पे नहीं बच पाओगे। इसलिए मैं तुम दोनों की भलाई के लिए तुम दोनों को यहाँ से वापस मैनी के पास ले जाऊंगा। लेकिन यहाँ पे क्रिस और एडी उसकी बात नहीं मानते और वो दोनों भी अपने डिसीजन पे अटे रहते हैं कि वो लोग यहाँ से नहीं जाएंगे। अगले सीन में हम एक बार फिर से ऑर्सन को देखते हैं जो कि एक बहुत बड़ा डायनासोर्स है और उसकी खास बात यह है कि उसका दिमाग बहुत ज्यादा बड़ा है, जिस वजह से वो पूरे Lost World पे राज करना चाहता है और जंगल के जो जानवर उसकी बात नहीं मानते थे वो उसे इस जंगल से भगाना चाहता था। वहीं हम क्रिस और एडी को भी देख पाते हैं जिसे ऑर्सन के लोगों ने पकड़ लिया था। वो लोग उन दोनों को वहाँ पे मारने ही वाले थे, लेकिन टाइम पे वहाँ पे बक पहुँच के उन दोनों की जान बचा लेता है और वो उन दोनों को अपने अड्डे पे ले जाता है। वहाँ पहुँचने के बाद एडी और क्रिस बहुत ज्यादा खुश होते हैं क्योंकि वो जगह उनकी ड्रीम डेस्टिनेशन थी, जहाँ बक ने अपना अड्डा एक गुफा के अंदर बना के रखा था, जहाँ पे देखने लायक बहुत सारी चीजें थी, जिसे देखने के बाद क्रिस और एडी बक से वहाँ पे रिक्वेस्ट करने लगते हैं कि प्लीज हमें यहाँ पे रख लो। लेकिन वहाँ पे बक इन्हें मना करते हुए कहता है कि एक बार मैं बस आर्सन से निपट लूं, उसके बाद मैं भी तुम्हें मैनी के पास छोड़ आऊंगा। और बक इन दोनों को ये भी बताता है कि एक बार मैंने आर्सन से डिस्कशन भी किया था कि हम इस Lost World को और भी ज्यादा बेहतरीन बना सकते हैं, जहाँ पे जंगल के सभी जानवर को बस एक ही जैसा ट्रीटमेंट मिलेगा। लेकिन वहाँ पे आर्सन उसे ऐसा करने से साफ मना कर देता है क्योंकि अपने सर के बड़े हो जाने की वजह से वो अपने आप को सबसे बड़ा ताकतवर इंसान समझता है और यही वजह है जिस वजह से वो पूरे Lost World पे राज करना चाहता है। और जब बक ने उसे रोकने की कोशिश की तो आर्सन ने बक के दो दोस्तों को जान से मार दिया था, जिस वजह से आर्सन को रोकने के लिए उसे एक लावा वाली जगह पे छोड़ दिया जाता है जहां चारों तरफ से बस लावा ही था। लेकिन आर्सन वहां भी नहीं रुका और उसने दो डायनासोर्स को अपना गुलाम बना लिया और उन दोनों की वजह से ही वो उस लावा वाली जगह से भी बच के निकल गया। तभी वहाँ पे बक की गुफा में दो आर्सन के डायनासोर्स आ जाते हैं, जिस वजह से ये लोग वहाँ पे छुप जाते हैं। लेकिन वहाँ पे क्रिस और एडी की वजह से ये लोग वहाँ पे पकड़े जाते हैं। लेकिन थोड़ी ही देर में वहाँ पे एक जहरीली गैस आती है, जिस वजह से ये दोनों डायनासोर्स वहाँ पे बेहोश हो जाते हैं, जिससे इन्हें पहले तो समझ नहीं आता कि आखिर ये किसका काम हो सकता है। लेकिन थोड़ी ही देर बाद इन्हें पता चलता है कि ये तो जी का काम है, जिसने इन सभी को बचाने के लिए ये सब कुछ किया था। और यहाँ पे हमें पता चलता है कि जी बक की बहुत पुरानी दोस्त है जो इन्हें बचाने के लिए इनके पीछे आई थी। तभी बक और उसके बाकी साथी देखते हैं कि यहाँ पे ऑर्सन अपने साथियों के साथ मिलकर बाकी जानवरों पे हमला कर रहा है, जिस वजह से ये लोग उन्हें बचाने के लिए जाने ही वाले थे। लेकिन तभी इनकी नजर आर्सन की टीम पे पड़ती है, जिसके अंदर बहुत सारे डायनासोर्स थे, जिसे देखने के बाद ये लोग समझ जाते हैं कि फिलहाल ये लोग उनका मुकाबला नहीं कर सकते और इन्हें भी यहाँ पे टाइम चाहिए था ताकि ये पूरी प्लानिंग के साथ आर्सन की पूरी टीम पे हमला कर सके, जिस वजह से इन्हें लगता है कि इन्हें कहीं और जाना होगा और अपने साथ और भी टीम को लाना होगा। जिसके बाद ये लोग वहाँ से निकल जाते हैं और रास्ते में हमें पता चलता है कि बक और जी की कुछ खास नहीं बनती और इन दोनों की लड़ाई क्रिस और एडी भी देख रहे थे। रात में बक और जी आपस में लड़ाई करते करते सो जाते हैं, जहां हम नन्हे मुन्ने क्रिस और एडी को रात को बोट चलाते हुए देखते हैं। सुबह होते के साथ ही क्रिस और एडी बक के लिए बेरीज लेके आते हैं, लेकिन बक उन्हें वहाँ पे नहीं खाता क्योंकि वो बहुत ज्यादा जहरीली थी।
जिसके कुछ देर बाद वो दोनों उन्हें एक लिजार्ड देते हैं जो कि अपने मुंह से आग निकाल रहा था, लेकिन बक उन्हें भी खाने से साफ मना कर देता है। जिसके बाद फाइनली ये लोग अपनी मंजिल पे पहुंच जाते हैं, जहां पहुंचने के बाद ये लोग एक डायनासोर को देखते हैं जो कि बहुत ज्यादा बड़ा था और ये लोग उसे अपनी टीम में लेने वाले थे। लेकिन यहाँ पे सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये थी कि उस बड़े से डायनासोर के दांतों में पेन हो रहा था, जिस वजह से ये लोग जी की मदद से उस बड़े से डायनासोर को बेहोश कर देते हैं और बक उसके दांत के पास जाके उसके सड़े हुए दांत को बाहर निकाल देता है। लेकिन दांत ठीक होने के बाद भी वो मामा डायनासोर बेहोश थी और यहाँ पे क्रिश और एडी को भी नहीं पता था कि आखिर उस मामा डायनासोर को जगाना कैसे है। वहीं दूसरी तरफ हम ऑर्सन और उसके बाकी टीम को देखते हैं जो कि इन्हीं पे अटैक करने के लिए इन्हीं की तरफ आ रहा था। पहले तो ये लोग किसी तरीके से हिम्मत करके उनसे फाइट करने की कोशिश करते हैं, लेकिन ये लोग ज्यादा उनके सामने नहीं टिक पाते क्योंकि वो लोग बहुत सारे थे। जिसे देखने के बाद बक और जी यहाँ पे डिसाइड करते हैं कि हम दोनों को यहाँ पे शांति से काम लेना होगा। तभी हम वहाँ पे बक को देखते हैं जो खुद को ऑर्सन के हवाले कर देता है और वो अपने दोस्तों को वहाँ से भगा देता है और वो चुपचाप वहाँ पे प्लानिंग के साथ उसे और लोगों को लाने के लिए कहता है, जिस वजह से ये लोग भी वहाँ पे बक की बात मान के वहाँ से चले जाते हैं। जहाँ आगे बढ़ने के बाद जी और एली के भाई भी देखते हैं कि यहाँ पे मामा डायनासोर्स जाग चुकी है, जिस वजह से ये लोग उस डायनासोर से हेल्प मांगते हैं और वहाँ से आगे बढ़ जाते हैं। जिसके बाद वहाँ पे जी, क्रिस और एडी मिलकर उसे मोटिवेशन देते हैं कि आखिर वो कैसे आर्सन और उसके बाकी साथियों को हराएंगे। वहीं दूसरी तरफ हम मैनी को भी देख पाते हैं जो कि क्रिस और एडी को ढूंढते हुए Lost World के अंदर चले आते हैं, जहां वही मामा डायनासोर्स इन्हें जी, एडी और क्रिस के बारे में बताती है। वहीं दूसरी तरफ हम जी और एडी और क्रिस को देखते हैं, जहां जी आर्सन की सेना पर जहरीली गैस छोड़ देती है, जिस वजह से वो सभी लोग वहां पे बेहोश हो जाते हैं और ये सभी लोग मिलके वहां पे बक को भी आजाद कर देते हैं। तभी इन लोगों के साथ मामा डायनासोर्स भी वहां पे पहुंच जाती है और ये सभी लोग मिलके फाइट में शामिल हो जाते हैं और यहाँ पे ये लोग मिलके ऑर्सर की सेना की अच्छे से धुलाई कर देते हैं। और यहीं पे इन्हें एक और फैक्ट के बारे में पता चलता है कि ऑर्सर की सारी सेना आग की वजह से इनसे कंट्रोल होती है, जिसे देखने के बाद क्रिस और एडी को भी यहाँ पे एक आइडिया आता है और वो दोनों भी अपने आग फेंकने वाले लिजर्ड को बाहर निकाल लेते हैं और वो ऑर्सर के सभी साथियों पे फायर अटैक करके उन्हें अपने कंट्रोल में कर लेता है। तब यहाँ पे एक बार फिर से क्रिस और एडी यहाँ पे मरने का नाटक करते हैं और वो सभी लोग भी उसको फॉलो करने लगते हैं, जिसके बाद ऑर्सर के सभी साथी उसे वहाँ से भगा देते हैं क्योंकि वो सभी क्रिस और एडी के कंट्रोल में आ चुके थे और ये लोग भी यहाँ पे जीत जाते हैं। जिसके बाद क्रिस और एडी अपनी बहन एली से यहाँ रहने की परमिशन मांगते हैं और वो कहते हैं कि हम लोग तुम्हारे बिना कुछ भी नहीं है और यहाँ पे एली भी उन दोनों को यहाँ रहने की परमिशन दे देती है। तब ये लोग वहाँ पे उन्हें लास्ट गुड बाय कहते हैं और ये मूवी यहाँ पे खत्म हो जाती है।